हैलो फ्रेंड्स इस वीडियो में जानेंगे बैंक से संबंधित सब्दों की इंगलिस जैसे नकद, उधार, लाब, हानी, लेंदेन, किस्त और इन सभी के इंगलिस जानेंगे फ्रेंड्स उससे पहले अगर आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं फस्ट, नकद, नकद को इंगलिस में cash कहते हैं, नेक्स्ट, उधार, उधार को इंगलिस में borrow या loan कहते हैं, नेक्स्ट, लाब, लाब को इंगलिस में benefit या profit कहते हैं, नेक्स्ट, हानी, हानी को इंगलिस में loss कहते हैं, नेक्स्ट, लेन देन, लेन देन को इंगलिस में transaction कहते ह किस्ट को English में installment कहते हैं पैसे जम्हा करना को English में deposit कहते हैं पैसे जमा करने वाला को इंग्लिस में depositor कहते हैं पैसे निकालना को English में withdraw कहते हैं पैसे निकालने वाला को इंगलिस में वीड्रावर कहते हैं पैसे आएं या जमा को इंगलिस में क्रेडिट कहते हैं पैसे गएं या निकले को इंगलिस में डेविट कहते हैं स्रे कार्ड को इंगलिस में क्रेडिट कार्ड कहते हैं निकासी कार्ड को इंगलिज में डेविट कार्ड कहते हैं बैंक कर्मी को इंगलिज में बैंक वर्कर कहते हैं बैंक प्रबंधक को इंगलिज में बैंक मैनेजर कहते हैं खजांची को इंगलिज में केसियर कहते हैं चालू खाता को इंग्लिज में current account कहते हैं बचत खाता को इंग्लिज में saving account कहते हैं खाता को इंग्लिज में account कहते हैं खाता धारक को इंग्लिज में account holder कहते हैं खाता संख्या को इंग्लिज में account number कहते हैं next ब्याच ब्याच को इंगलिश में interest कहते हैं next संपती संपत के इंगलिश में property कहते हैं next आय को इंगलिश में income या revenue कहते हैं friends वीडियो को like करें वीडियो कैसी लगी हमें comment section में comment करके जरूर बताएं और हमारे चन्नरों को subscribe और share करना ना भूलें thanks for watching my video